नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 27 मई सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। ज्येष्ठ मास है, शुक्ल पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि सप्तमी है सुबह सात बज के चौवालीस मिनट तक, फिर अष्टमी तिथि लग जाएगी। और आज का वार है शनिवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो मघा नक्षत्र रात्रि ग्यारह बज के तैंतालीस मिनट तक है, आगे पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा। योग व्याघात है शाम सात बज के छप्पन मिनट तक, आगे हर्षण योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन मिले जुले प्रभाव वाला है, कोई बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, बहुत ज़्यादा खराब भी नहीं है। करण वनिज है सुबह सात बज के चौवालीस मिनट तक, आगे विष्टिकरण रहेगा। सूर्योदय का समय सुबह पाँच बज के पच्चीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के ग्यारह मिनट का है। आज का राहु काल सुबह नौ से साढ़े दस बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल देना है क्योंकि कोई भी शुभ कार्य इसमें नहीं होता और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के पचास मिनट से दोपहर बारह पैंतालीस के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, हालांकि ये चारों सुबह बहुत जल्दी निकल जाएंगे, फिर भी रोजाना इनका ध्यान रखें और सूझबूझ से इन्हें टाल दिया करें। ये है सुबह पाँच बज के पच्चीस मिनट, छः बज के बीस मिनट, छः बज के तीस मिनट और सुबह सात बज के पंद्रह मिनट। आज का दिशाशूल पूर्व दिशा में, तो पहली कोशिश तो यही रहेगी कि पूर्व दिशा की यात्रा को आप टालें, लेकिन जाना जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है कि पूर्व की ओर मुख करें, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा या फिर उड़द के दाने खाकर पहले पांच कदम पीछे चलें और इस पूरी प्रक्रिया के दौरान अपने अपने इष्ट या भगवान श्री राम का हृदय में ध्यान करें और फिर इस दिशा में यात्रा करें तो दिशाशूल नहीं लगेगा, यात्रा शुभ रहेगी, कार्य सिद्ध होगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह साढ़े सात से आठ पचास तक, दोपहर बारह बज के बीस मिनट से शाम पाँच बज के पच्चीस मिनट तक और शाम सात बज के पंद्रह मिनट से आठ बज के पच्चीस मिनट के बीच। आज की चंद्र राशि सिंह है, जिससे आज का ये जो दिन है सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले छात्र छात्राओं के लिए योग कारक है आज का ये दिन। वृष राशि वालों को अपमानजनक स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। मिथुन राशि वालों को एक मजबूत सहयोग मिलेगा आज और कर्क राशि वाले किसी पुराने निवेश से पा सकते हैं बड़ा लाभ। सिंह राशि वालों को आज अपने अति आत्मविश्वास पर रखना है नियंत्रण और कन्या राशि वालों से आज कोई बड़ी गलती हो सकती है। तुला राशि वालों की कोई पुरानी मनोकामना पूरी होती हुई दिख रही है और वृश्चिक राशि वालों को कार्यालय में मिलेगा जबरदस्त समर्थन और प्रोत्साहन।
धनु राशि वाले लगातार सफलता प्राप्त करेंगे आज और मकर राशि वाले वाहन चलाने में रखें सावधानी। कुंभ राशि वाले अविवाहितों के रिश्ते की बात आगे बढ़ेगी और मीन राशि वाले पाएंगे ननिहाल पक्ष से बड़ा लाभ। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुफल और सुंदर बना देते हैं और अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, एक बहुत ही सुंदर सूक्ति है शास्त्रों में, जो कि शास्त्र के महत्व और इसकी उपयोगिता पे प्रकाश डालती है। ये इस प्रकार है, अधित्येदम यथाशास्त्रम नरो जानाति सत्तमय धर्मोपदेश विख्यातम कार्यकार्यम शुभाशुभम। छोटी सी बात है, लेकिन इसका कितना गहरा अर्थ है कि मनुष्य के लिए ये बहुत ज़्यादा आवश्यक है कि कुछ भी करने से पहले उसे इस बात का ज्ञान हो जाए कि वो कार्य करने योग्य है या नहीं और उसका परिणाम क्या होगा, क्या वो कर्म पुण्य है या वो एक पाप कर्म है, और पुण्य कर्म और पाप कर्म होते क्या है। और इसी सारी नॉलेज के लिए, इस सारी जानकारी के लिए सबसे श्रेष्ठ है कि मनुष्य वेद, उपनिषद, स्मृतियां, नीति शास्त्र, इन सबको पढ़कर धर्म शास्त्रों का स्वाध्याय करे और भले बुरे पाप पुण्य का ज्ञान प्राप्त करे। दर्शकों, बात चाहे धर्म की हो, नीति की हो, जीवनचर्या की हो या सामाजिक व्यवस्था की, हमारे जो धर्म के मूल शास्त्र हैं, हमारे जो प्राचीन निगम हैं, आगम हैं, इनमें सभी का उचित समाधान दिया गया है। इन्हीं शास्त्रों की व्यवस्था के कारण हजारों लाखों वर्षों से हमारी संस्कृति अक्षुण्ण चली आ रही है। इसीलिए हमेशा धर्म शास्त्रों का अनुकरण कीजिए, आदर कीजिए और इनका स्वाध्याय करते रहिए, क्योंकि अंततः इन्हीं से आपको वास्तविक सत्य और ज्ञान का अनुभव होगा। ये आज के ज्ञान चर्चा का सार है। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सारी समस्याओं के सरल समाधान कर देंगे, जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को पीछे छोड़ते हुए अपने जीवन में सफलता की ओर बहुत ही दृढ़ता से, कॉन्फिडेंस के साथ अग्रसर होंगे। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आज आप सभी लोग दोपहर डेढ़ से ढाई बजे के बीच नीम, पीपल और बरगद ये वृक्ष लगाएं किसी मंदिर, आश्रम या गौशाला के दक्षिण या पश्चिम दिशा में। और शाम सवा सात बजे किसी भी हनुमान जी के मंदिर में पान, नारियल, गुलाब की माला, प्रसाद में लड्डू लेकर जाएं, दो पाठ सुंदरकांड के करें। तो आने वाला जो ये वर्ष है बहुत ही सुख शांति से, बहुत ही समृद्धि से, देवी अनुकंपा के साथ बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे ही दर्शकों, जब आपको लगे कि आपके कोई भी कार्य सिद्ध नहीं हो रहे हैं, जहां भी आप कोशिश करते हैं असफलता ही आपको हाथ लगती है, यानी जितनी जगह आपने कोशिश की हर जगह से नेगेटिव रेस्पॉन्स आया, ऐसी स्थिति में आज आप सवा किलो उड़द की दाल, 250 ग्राम काले तिल, 250 ग्राम जौ मिलाकर इन सब चीजों को पीस लें और फिर इस आटे से एक दीपक बनाएं, यानी एक छोटा दीपक इस आटे से बनाएं, हनुमान जी के सामने प्रज्वलित करें, 27 पाठ हनुमान चालीसा के करें।
अगले दिन यानी कल इसी आटे से दो दीपक आपको तैयार करने हैं, हनुमान जी के सामने प्रज्वलित करने हैं, सत्ताईस पाठ हनुमान चालीसा के करने हैं। इसी प्रकार से तीसरे दिन तीन दीपक, चौथे दिन चार दीपक, पांचवें दिन पांच, क्रम से बढ़ते बढ़ते ग्यारहवें दिन ग्यारह दीपक करें। इस प्रकार की जो ग्यारह दिन की साधना होगी, सत्ताईस सत्ताईस पाठ हनुमान चालीसा के चलेंगे, आपके असाध्य कार्य सिद्ध होंगे, आपके रुके हुए जो कार्य है, रुकी हुई मनोकामना है वो पूरी होगी, असफलता पीछे हटेगी, सफलता आपको निश्चित रूप से मिलेगी, इसमें कोई भी संदेह नहीं। जो आटा बच जाए सारे दीपक बनाने के बाद वो मछलियों को डाल के आए। ऐसे ही दर्शकों, जीवन में किसी भी क्षेत्र में सफलता प्राप्त करनी है या किसी बड़ी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी आप कर रहे हैं या अच्छी नौकरी की तलाश में हैं, तो फिर अपने पूजन कक्ष में हनुमान जी का एक आकाश मार्ग में उड़ते हुए चित्र लगाइए और नित्य उन्हें गुड़ चना और तुलसी पत्र का घर में ही भोग लगाइए। सत्य वाचन का नियम बना लीजिए, यानी आप सत्य ही बोलेंगे, और फिर नित्य शांत चित्त से इस बहुत ही विशिष्ट चौपाई का एक माला जाप शुरू कर दीजिए। चौपाई इस प्रकार है, कहे रीचपति सुनु हनुमाना, काचुप साध रहु बलवाना, कवन सो काज कठिन जगमाही, जो ना होई तात तुम पाही। इस चौपाई का आप नित्य जाप करना शुरू कीजिए और इस जाप में आपकी जो माला रहेगी वो तुलसी की या लाल चंदन की रहेगी। आपकी जो डायरेक्शन रहेगी यानी मुख की जो दिशा रहेगी उत्तर की रहेगी। और एक विशेष नियम की पालना अवश्य हो कि नित्य की साधना का समय ना बदलें। एक दिन आप जिस समय पे बैठ गए रोजाना उसी पे बैठना है, फिर देखिए आप कैसे चमत्कार घटित होता है आपके जीवन में। हनुमान जी की कृपा से आपका जीवन पूरी तरीके से संवर जाएगा। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशेष उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर लाएंगे और सफलता की ओर अग्रसर करेंगे। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक विजय कुमार जी की डीडवाना से। तेईस मई उन्नीस सौ निन्यानवे का जन्म है, छह बज के आठ मिनट शाम को। प्रश्न है, सरकारी नौकरी के योग हैं या नहीं है, और नहीं है या है तो उपाय भी बता दीजिए। देखिए विजय जी, कुंडली की स्थिति समझते हुए आपके प्रश्न का उत्तर देते हैं। आपके लग्नेश भाग्य भाव में, यानी कि आप एक महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं, प्लानिंग बहुत अच्छी करते हैं, और आपका जो पंचमेश शनि है वो नीच राशि में है और भाग्येश बुध भी अष्टम में जाके अस्त हो गए हैं। इसका अर्थ है कि केवल प्लानिंग ही करते हैं और उसको एग्जीक्यूट नहीं करते हैं, यानी बहुत ज्यादा विचार करते हैं, कल्पना लोक में रहते हैं, ये कर लूंगा वो कर लूंगा, लेकिन काम उतना अच्छा नहीं करते। भाग्य भी साथ नहीं दे रहा है, इन मौके पे भाग्य धोखा देता है। इसलिए आप बुध और शनि के जाप अवश्य करवाएं, एक पन्ना पहने। नौकरी आपकी बैंकिंग सेक्टर में या फिर फाइनेंस या इंश्योरेंस सेक्टर में लगेगी, तो उस दिशा में आप कोशिश करें। नौकरी अगले वर्ष यानी सन 2024 में नवंबर से पहले आपकी लग जाएगी।
आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है, हमारी दर्शक विनीता जी की, जयपुर से हैं। 13 सितंबर 1990 का इनका जन्म है, शाम को पांच बज के उन्नीस मिनट, जयपुर। प्रश्न है, वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं चल रहा है, उपाय बताएं। देखिए विनीता जी, आपके विवाह भाव यानी सप्तम भाव में स्वराशि का सूर्य है और साथ में दो ग्रह बुध और शुक्र भी है, तो साफ है कि वैवाहिक सुख बहुत कम है और किसी तीसरे व्यक्ति की वजह से कलह हो रही है। रही से ही कसर ऐसे पूरी हो जाती है कि इस विषम ग्रह स्थिति पर मंगल की चौथी दृष्टि भी पड़ रही है। तो अच्छा यह होगा कि आप सूर्य शांति करवाएं, मंगल दोष का निवारण करवाएं, शिव जी की पूजा और लघु मृत्युंजय का जाप धीरे धीरे आपको समस्याओं से बाहर ला सकता है। करें। तो ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि सटीक समय पर करके आप पूरा पूरा लाभ चर्चा है, शास्त्रों की क्या वैल्यू होती है उसे अपने जीवन में उतारेंगे, शास्त्रों का स्वाध्याय शुरू करेंगे, जीवन को सुखी समृद्ध में।
और आप सभी का स्वागत करते हैं news18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के भी इस विशेष सेगमेंट में। आप और हम हर रोज कार्ड के जरिए डिवाइन गाइडेंस लेते हैं, एक नौ मूलांक की जान सके कि आज के दिन को हम और भी बेहतरीन कैसे बना सकते हैं, किन चाहिए और किन से बचना चाहिए। और जो हम रीडिंग करते हैं 1 से लेकर 9 मूलांक तक की, उसमें से कौन सी रीडिंग आपके लिए रहने वाली है। अगर आपने हमारे प्रोग्राम को रिसेंट ज्वाइन, आपको बताना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 22 यानी कि 22 और 2 को जवाब नंबर 4, तो नंबर 4 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 27 मई 2023 और आज की 27 को जब हम जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर के स्वामी होते हैं मंगल, जो कि बहुत ही पावरफुल और हाई एनर्जी होती है, क्योंकि नंबर 9 अपने आप में ऊर्जा का ही अंक होता है। तो अपने कार्यक्रम में हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि जो हम ये रीडिंग करते हैं दोस्तों, ये एकदम जनरल प्रेडिक्शन होती है। अगर आप में से किसी को भी लगता है कि आपकी रीडिंग थोड़ी बहुत भी चैलेंजेस आए हैं, बताए गए हैं, तो आप तो जानते ही हैं कि साथ ही साथ एज अ फ्रेंड हम आपको ये भी गाइड करते हैं कि आप क्या चीज़ करें और क्या चीज़ ना करें, और अगर कोई विशेष रेमेडी आती है तो वो भी हम आपको गाइड करते हैं।
पिछले कुछ दिनों में मैं आपको बता रही थी एंजल नंबर्स के बारे में कि अगर आपको बार-बार बहुत सारे अंक दिखाई देते हैं, आपको ऑलरेडी मैं 1111 के बारे में बता चुकी हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं एंजल नंबर 222 की, कि अगर आपको बार-बार नंबर 2 नजर आता है और अगर नंबर 2 नजर आ रहा है वो भी ब-, ज्यादा संख्या में नजर आ रहा है, जैसे डबल या ट्रिपल, अ, या फोर्थ उसमें नजर आ रहा है, जैसे 2 2 2 2 2 2 2 2 2, अगर डेंसिटी बहुत हाई हो रही है तो नंबर 2 का जो अर्थ होता है, क्योंकि आप तो जानते ही हैं कि ब्रह्मांड जब हमसे बात करता है, हमें गाइड करता है, तो हमारी जिंदगी में उस वक्त जो भी कुछ चल रहा होता है, जो हमारा टास्क होता है या जो भी कुछ हम पाना चाहते हैं, पूर्ण करना चाहते हैं, तो डिवाइन हमसे क्या कह रहे हैं, हैव फेथ। नंबर 2 का अर्थ होता है विश्वास रखें। जब इसकी संख्या अधिक आपको दिखाई दे रही है तो इसका मतलब है कि भगवान आपसे कह रहे हैं कि भाई चिंता ना करें, चैलेंज कितने बड़े से बड़ा क्यों ना हो, इस वक्त आपको सिर्फ और सिर्फ भरोसा रखने की। और आप देखेंगे कि जब आपको 222 ज्यादा दिखाई देंगे, that means कि आप बिल्कुल सही रास्ते पे चल रहे हैं, बस भरोसा रख लेना इस वक्त आवश्यक है। तो इस तरह से बहुत सारे नंबर्स हमें आंसर मिलते हैं ब्रह्मांड से। अपने आने वाले एपिसोड्स में चर्चा करेंगे। हम आज के कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक 1 हमें परमात्मा आज क्या गाइड करते हैं 27 मई 2023 के लिए। और मूलांक के लिए हमें कहा जा रहा है दी आउटसाइड वो है नंबर 5 की रंग है वह रंग। आपको कहा जा रहा है कि आपको अभी तक अपने कुछ स्थितियां आपके सामने ऐसी प्रकट हुई थी जहां किसी प्रकार की रुकावट बाधा आई, आपका महत्वपूर्ण कार्य का ऑफिशियल लाइफ से रिलेटेड हो, आप जा रहा है कि अब बढ़ रही हैं, रास्ता जो है वो साफ हो रहा है, आप आगे बढ़ने के लिए कुछ आपको समझ में आ रहा है, अति शीघ्र आपके सामने चीजें प्रत्यक्ष रूप से होंगी। हमें चल रहे हैं, चल रहा है, हो चुकी हैं चीज, एक कदम आगे बढ़ चुकी हैं, लेकिन कहते हैं ना कि रिजल्ट का दिन आज का नहीं वेट। तो आज के दिन जितना ज्यादा हो सके धैर्य से काम लें और बिल्कुल भी निराश ना हो, क्योंकि आप मार्ग है वो आगे का दिन शुभ हो। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है फ्लावरिंग का नंबर है वो है नंबर चार, और आपसे कहा जा रहा है कि आपका जो लकी रंग है वो है आज ये कार्य कर रहे हैं घर परिवार को लेकर आप फील्ड है जहां पर आपका इंटरेस्ट है, तो कहीं ना कहीं अब आप उसमें धीरे धीरे ग्रो कर रहे हैं, फरिंग हो रही है, खिल, तो आप बिल्कुल सही मार्ग पर हैं, बिल्कुल भी परेशान ना हो। लेकिन ये प्रोसेस जो है वो मुताबिक तेज हो, ऐसा जो भी क्रिएटिविटी में आप काम कर रहे हैं लोगों की नजर में आप आ रहे हैं। तो इस वक्त आपको क्या करना है, इस वक्त आपको अपनी जो, आपको अपने टैलेंट पे भरोसा रखने, आप पे भरोसा रखने की ही ना करेंगे, उसमें आपको और भी अधिक बढ़त मिलेगी आने वाले समय में। ये बिल्कुल आप सही मार्ग पर हैं, समय बहुत अच्छा चल रहा है, सदुपयोग करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 मई 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमको कहा जा रहा है इंटीग्रेशन का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर छह और आपका लकी जो रंग है वो है मस्टर्ड येलो। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन जो भी कोई आप कार्य करें उसके अंदर अपनी अखंडता को बनाए रखना है। इसका मतलब है कि चैलेंजेस आज आपके समक्ष आ सकते हैं, लेकिन आपके जो पार्टनर होंगे, फिर वो आपके चाहे लाइफ पार्टनर हो या आपके सोलमेट हो या फिर आपके बिजनेस मेट हो, तो आज आपके जो पार्टनर होंगे जिनके साथ आप अपनी बहुत अच्छे बॉन्ड आपका रहता है, फिर आपके कार्य क्षेत्र में चाहे आपके मित्र क्यों ना हो, आपके कलीग क्यों ना हो, या परिवार में आपकी धर्मपत्नी या आपके हस्बैंड क्यों ना हो, कहीं ना कहीं जिनके साथ भी आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी रहती है वो आज आपकी हेल्प करेंगे आपको उस स्ट्रगल से, उस हर्डल को पार करने के लिए। तो आज का दिन जो भी है आपके पार्टनर्स को ओरिएंटेड है, क्योंकि यिंग यांग यानी कि मेल और फीमेल एनर्जी का कॉम्बिनेशन आज दिखा रहा है। ये कॉम्बिनेशन हम सभी के भीतर होता है कि जब हम किसी पर, प्रकार की परिस्थिति से बाहर निकलते हैं तो अपनी मेल एनर्जी से बाहर निकलते हैं, और अगर हम लव और कंपैशन में होते हैं तो वो फीमेल एनर्जी होती है। आज इन दोनों कॉम्बिनेशंस आज आपके दिखाई दे रहे हैं। लव और कंपैशन से आज आप अपनी स्ट्रेंथ को मजबूत करेंगे और आप अपनी हर परेशानी को बहुत आसानी से ओवरकम कर लेंगे। जिनके साथ आपकी बॉन्डिंग है वो आज आपकी सहायता के लिए आपके साथ अवश्य खड़े होंगे, और कहीं ना कहीं आज आपको ये भी पता चलेगा कि कौन आपका अपना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 27 मई 2023 के लिए और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है इंटीग्रेशन का कार्ड है। देखिए जो आज कार्ड है ये भी रिपीट हुआ है, नंबर थ्री के लिए भी एक कार्ड आया था। आपको कहा जा रहा है कि आपका जो लकी अंक है वो है नंबर छह और लकी जो कलर है वो है आपका गहरा हरा। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको बहुत ज्यादा चैलेंजेस का सामना करने के लिए अपने आप को भीतर से मजबूत रखना बहुत जरूरी है।
आपकी जो प्रार्थना है वो सुनी गई है। अगर आप कुछ दिन से सहायता मांग रहे हैं डिवाइन से तो आज आपको हेल्प मिलने वाली है। आपके अपने पार्टनर्स आपकी सहायता करेंगे, आपके मित्रगण हो सकते हैं, आपकी धर्म पत्नी हो सकती है, आपके हस्बैंड हो सकते हैं। कुल मिला के जिनको आप प्यार करते हैं, जिनके साथ आपकी एक अच्छी बॉन्डिंग है, वो आपके सपोर्ट के लिए आज आपके साथ होंगे। साथ ही साथ आपकी जो प्रार्थना, चूंकि कुछ दिनों से आप एक हेल्प मांग रहे थे, तो जो भी ऐसा प्रोसेस आप कर रहे थे तो वो हेल्प भी आपके पास आज आपको अवश्य ही मिलेगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 मई 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, टर्निंग इनका कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर चार, लकी जो कलर है वो है गहरा नीला। आज के दिन आपको कहा जा रहा है कि अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना आपको बहुत जरूरी है। एनर्जीज आपकी बहुत हाई रहने वाली है और जब भी बहुत हाई एनर्जी होती है तो पटरी से उतरने का एक डर भी रहता है। तो आपको क्या करना है, सेंटर आउट नहीं होना है और इसके लिए आपको आज थोड़ा मौन रखने की आवश्यकता है, थोड़ा ध्यान करने की आवश्यकता है। कुल मिला के मैं कहूं तो आज के दिन आप कितना ही तेजी से काम कर रहे हो, कितना ही तेजी से आपका कार्य आगे बढ़ रहा हो, कुछ समय के लिए अपने आप को शांत करें, अपने आप को रिलैक्स करें और बैलेंस करें। संतुलन बहुत जरूरी है। तो अगर कोशिश करें, हो सकता है तो अपने आप को ध्यान की अवस्था में लेके जाएं, थोड़ा सा समय एक पॉज के लिए निकालें। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 मई 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमको कहा जा रहा है, प्रोजेक्शन का कार्ड है, आपका जो लकी नंबर है वो है नंबर सात और लकी जो रंग है वो है आपका आसमानी। आपको कहा जा रहा है कि आपके आसपास की जो भी कोई परिस्थिति है, जो भी कोई व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो रही है या आपके साथ किसी प्रकार का व्यवहार ऐसा हो रहा है, अगर वो आपके अनुरूप है तो तो आपके जो कर्मा है, आपके जो अंदर की जो आपकी भावनाएं हैं वो बहुत प्योर हैं, वो भी लव से भरी हुई हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि जो भी कोई कार्य हो रहा है, जो भी आपके साथ बर्ताव हो रहा है या नकारात्मक लोग आपसे मिल रहे हैं और आप इन परिस्थितियों को किस प्रकार से ओवरकम करें, तो यकीन मानिए आपको कहा जा रहा है जो भी कुछ बाहर घटित हो रहा है वो आपका अपना प्रोजेक्शन इमेज है। तो अगर बाहर की कोई चीज आपको पसंद नहीं आ रही है तो अपने आप को भीतर से परिवर्तन अपने आप में लाने की कोशिश करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 मई 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमको कहा जा रहा है, पोस्टपोनमेंट का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर चार, लकी कलर है स्लेटी कलर। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आप किसी भी प्रकार का जो महत्वपूर्ण कार्य है उसको टालने से बचें। कहीं ना कहीं आपके भीतर जो आलस्य की एक प्रवृत्ति है वो आपको आगे बढ़ने से रोक रही है। आज के दिन जितना ज्यादा हो सके चीजों को टालने से बचें और सही समय पर सही कार्य को पूर्ण करें। कहा जाता है ना, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब। तो अपने आलस्य से बचें, आलस्य का त्याग करें और महत्वपूर्ण कार्यों को निपटा लें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 मई 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है लेजीनेस का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर नौ और आपका लकी जो रंग है वो है आसमानी। आपको कहा जा रहा है कि बहुत ज़्यादा आलस्य करने से आपको बचना है, कहीं ना कहीं उसकी वजह से आपको नुकसान हो रहा है जो कि आपको अभी समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन उसके दीर्घकालीन परिणाम ठीक नहीं है। बहुत सी चीज़ें हैं जिन्हें आप नज़रअंदाज कर रहे हैं, फिर वो आपके चाहे करियर को लेकर हो सकती है, आपके रिलेशनशिप के इश्यूज में भी हो सकती है। कुल मिला के आज के दिन आपको थोड़ा अलर्ट रहने की जरूरत है। और अगर आपको लगता है कि कहीं भी इशू आ रहा है, चाहे वो रिलेशनशिप हो चाहे वो आपका काम हो, तो एक्स्ट्रा फोकस करें, जस्ट वर्क ऑन इट और उसमें अपने एफर्ट्स जरूर दें। किसी प्रकार की लापरवाही ना करें, वरना पछताना पड़ सकता है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 27 मई 2023 के लिए। मूलांक भी है नौ और आज की तारीख का जोड़ भी है नौ। और हमसे कहा जा रहा है न्यू विजन का कार्ड है। आज का दिन आपका बहुत अच्छा है, बहुत हाई एनर्जीज आपको मिलने वाली हैं और कुल मिला के कोई नया कार्य जो है वो आज आपका आरंभ हो सकता है। अगर आपको नया व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं या आप एक नई टीम के साथ काम करना चाहते हैं, नई ऊर्जा के साथ, या अपने काम को ही दोबारा से एक नई एनर्जी में आप स्टार्ट करना चाहते हैं, तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। आज के दिन की एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, फुल सपोर्ट आपको मिलने वाला है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपके अपने सोच में, आपके अपने दृष्टिकोण में एक बहुत ही सकारात्मक बदलाव आ रहा है। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। आप लोग हमारे कार्यक्रम को इतना प्रेम देते हैं, उसके लिए हमारी पूरी टीम आपका शुक्रिया अदा करती है। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।